Hello people, welcome back again. आज मैं आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर लेके आई हूँ, वो है यूनिक Vocabulary. अब ये यूनिक क्यों है, चलिए देख लेते हैं, ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए लेट्स गेट स्टार्टेड। और वीडियो प्लीज़ आप एंड तक ज़रूर देखिएगा, कोई भी पॉइंट मिस नहीं होना चाहिए। नंबर फर्स्ट है मेरे पास एक पिक्चर है जिसमें कि एक वुमेन है जो दुखी सी है, बोर टाइप है। तो क्या हुआ ऐसा? अगर आप दुखी हैं, आपके पास कुछ आ, करने को नहीं है, तो आप उसको कैसे डिफाइन करेंगे? तो आप एक वर्ड यूज़ करेंगे जिसका नाम है, एक फ्रेज़ है जिसको आप कहोगे I am bored to death. इसका मतलब है I am extremely bored, मतलब कि मैं बहुत ज़्यादा बोर हूँ। एग्जाम्पल ले लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल आप कहेंगे I have nothing to do, मेरे पास कुछ करने को नहीं है, I am bored to death, मेरे पास कुछ करने को नहीं है और मैं बहुत ज़्यादा बोर हूँ, तो आप कहेंगे I am bored to death. Simple. चलिए मूव ऑन करते हैं अपने नेक्स्ट सेंटेंस की तरफ। नंबर टू स्लाइड है मेरे पास, वो है I am slushed. I am slushed. अब ये I am slushed क्या है, स्लश्ड क्या मीनिंग क्या है? स्लश्ड एक स्लैंग वर्ड है जिसका मतलब होता है एक्सट्रीमली ड्रंक, कि एक ऐसा इंसान जिसने बहुत ज़्यादा ड्रिंक कर रखी है, बहुत ज़्यादा ड्रिंक कर रखी है, उसको बोलेंगे I am slushed. कि वो अपने लिए सेंटेंस में यूज़ कर सकता है I am slushed. For example, I can't drive, I am slushed. मैं ड्राइव नहीं कर सकता क्योंकि मैंने बहुत ज़्यादा पी रखी है। ठीक है, बहुत ईजी था। चलिए नेक्स्ट मूव ऑन करते हैं नंबर थर्ड की तरफ। नंबर थर्ड है हमारे लिए यहाँ पे एक पिक्चर है जिसमें कि एक इंसान है वो काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज है। अब क्यों कंफ्यूज है देख लेते हैं। अगर आप कंफ्यूजन में, एक ऐसे सिचुएशन में है जब आपको बहुत डिफ़िकल्टी फेस करनी पड़ रही है कि आपको किस चॉइस के साथ जाना है, तो वहाँ पे आप यूज़ करेंगे एक phrase I am in dilemma. I am in a dilemma, which means a situation in which you have to make a difficult choice. एक ऐसे सिचुएशन जिसमें कि आपको एक डिफ़िकल्ट निर्णय लेना पड़ता है। ठीक है, for example, Mike found himself in a dilemma where when his two friends were fighting. Mike ने खुद को दुविधा में पाया, एक ऐसी सिचुएशन में पाया जब उसके दोनों फ्रेंड, दोनों बेस्ट फ्रेंड लड़ रहे थे। अब वो कंफ्यूजन में है कि वो किसकी साइड ले, अपने बेस्ट फ्रेंड, दोनों बेस्ट फ्रेंड हैं, वो किसकी साइड ले, तो एक ऐसी सिचुएशन। नेक्स्ट सिनेरियो पे चलते हैं, number fourth. Number fourth situation है हमारे सामने, एक इंसान है, एक इंसान है वो काफ़ी ज़्यादा गुस्से में है। अब गुस्से के लिए तो बहुत सारे वर्ड होते हैं, मैं एंग्री भी कह सकती हूँ, बट एक नॉर्मल लैंग्वेज में if I am defining in advance English तो मैं बोलूँगी I am pissed. मैंने अपने पहले वीडियो में बताया आपको, आप यूज़ कर सकते हैं I am pissed off या I am pissed. For example, मैं बहुत गुस्से में हूँ तो मैं कैसे डिफाइन करूँ? I got really pissed when she said that. मैं बहुत गुस्से में आ गया जब उसने ये कहा। अब उसने क्या कहा होगा? Don't know. चलिए नेक्स्ट स्लाइड की तरफ मूव ऑन करते हैं। नंबर फिफ्थ, ये तो काफ़ी फैमिलियर और बहुत पॉपुलर वर्ड है, स्टार्विंग। अभी स्टार्विंग क्या है? हम बोलते हैं I am very hungry, मुझे बहुत ज़्यादा भूख लग रही है। तो आप इस, इस सेंटेंस को ना यूज़ करके, इस वर्ड को ना यूज़ करके आप कह सकते हैं I am starving, which means मैं बहुत ज़्यादा भूखा हूँ। एग्जाम्पल ले लेते हैं, I skipped my breakfast, now I am starving. मैंने अपना ब्रेकफास्ट छोड़ दिया, स्किप कर दिया, now I am starving, अब मैं बहुत ज़्यादा भूखा हूँ, बहुत ज़्यादा हंग्री हूँ। चलिए नेक्स्ट ले लेते हैं नेक्स्ट सेंटेंस को, नंबर सिक्स। नंबर सिक्स है हमारे सामने I am through. I am through का मतलब होता है I have finished और I am done, कि मैंने ये काम कर लिया है और मैं ये काम कर चुका हूँ, ख़त्म कर चुका हूँ। For example, I am through with my dinner, मैंने अपना डिनर जो है समाप्त कर दिया है, फिनिश कर दिया है। तो बहुत ईजी था। आई होप आपको सेंटेंसेस क्लियर हो गए होंगे। Thank you so much. Video को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और भी ऐसे वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much.